हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे अगर आपको अपना करियर स्टार्ट करना है एज अ safety officer तो आपको क्या-क्या करना चाहिए और उसका सही मेथड और सही वे क्या है, ये हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, राइट। अगर आप नए हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों तक शेयर कर देना। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप का क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। सबसे पहले क्वालिफिकेशन पे बात करेंगे, आप हो सकता है ट्वेल्थ पास हो और आप आना चाहते हो, आइए, आपको कोई मना नहीं कर रहा है, ठीक है। लेकिन आपका ट्वेल्थ पास अगर आप आते हो तो आपका जो पोजीशन होगा, काफ़ी मेहनत करने के बाद आपको प्रमोशन दिया जाता है, ठीक है। अगर आप बीएससी किया हुआ आपने, ठीक है, किसी भी स्ट्रीम से किया है, फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने बीई किया है, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग, कोई भी स्ट्रीम हो, फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने किसी safety का डिप्लोमा लिया है, कोई भी गवर्नमेंट बॉडी हो, प्राइवेट बॉडी हो, फ़र्क नहीं पड़ता, आप एलिजिबल हो safety officer में जॉब के लिए, ठीक है। करना क्या है आपके पास, पहले इस मेथड को समझते हैं कि आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। जस्ट इन सिंपल वर्ड, जब आप आ रहे हो, आप चूज़ करना चाह रहे हो, कोई भी आपको रिकमेंड कर रहा है, तो आपको इन्वॉल्व होना है, ठीक है। आपको यहाँ पे देखनी कि आपका जो इन्वायरमेंट है, किसी कंस्ट्रक्शन में हो सकते हो, किसी इंडस्ट्री में हो सकते हो, किसी रोड प्रोजेक्ट में हो सकते हो, किसी मेट्रो प्रोजेक्ट में हो सकते हो, किसी एयरपोर्ट प्रोजेक्ट में हो सकते हो। आपको वहाँ पे डिप्लॉय किया जाएगा, डिपेंड करता है कि आपकी कंपनी और कंस्ट्रक्शन किस टाइप का है, ठीक है। वहाँ पे आपका रोल होता है कि आपको हेल्दी और सेफ इन्वायरमेंट बना के रखना है एज अ safety officer, ठीक है। क्योंकि एक बहुत बड़ा स्कोप होता है safety officer के अंदर। safety officer आप बन रहे हो या सुपरवाइजर हो तो आपके अंदर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। As a environment health and safety officer आपको सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैनेज करनी पड़ती है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट एंड कॉमन फैक्टर पे बात करेंगे, जब आप डिप्लॉय होते हो तो आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, ठीक है, नॉलेज, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आपको safety स्पेशलिस्ट आप हो सकते हो, राइट। safety कोऑर्डिनेटर भी बनाया जा सकता है आपको, safety इंजीनियर हो सकते हो आप, safety मैनेजर हो सकते हो पाँच साल, छः साल या दस साल एक्सपीरियंस के बाद, ठीक है। safety के डायरेक्टर बन सकते हो आप, ठीक है। इस तरह से आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, ड्यूटी होगी, एज पर कंस्ट्रक्शन में अलग होगी और फैक्ट्री एक्ट पे अलग होती है। वो सारा मैंने factory act, construction, B O C W act अपने ट्यूटोरियल पे डाला हुआ है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपका डिपेंड करता है इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री और ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी काम कर रहे हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको सिविल वर्क का काम है, बिल्डिंग का काम है और इंडस्ट्री में जा रहे हो, नहीं होगा, आपकी जॉब लगेगी नहीं, सिलेक्शन होगा ही नहीं। लेकिन नॉलेज अगर आपके पास है, मल्टी यूज़र मल्टी टास्किंग, जैसे कि आपको कंस्ट्रक्शन का भी नॉलेज है, इंडस्ट्री का भी नॉलेज है, ऑयल इंडस्ट्री का भी नॉलेज है, तो आप एक्सपर्ट हो सकते हो, आप स्पेशलिस्ट हो सकते हो कि हाँ ये बंदा जो है safety का स्पेशलिस्ट है, इसे सब कुछ आता है, इसे रोड में भी safety आती है, इसे कंस्ट्रक्शन में भी safety आती है, इसे बिल्डिंग में भी आती है, तो आप बन सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपको कंस्ट्रक्शन कंपनी का नॉलेज है, फोकस है, तो आप कंस्ट्रक्शन में जाइए। safety रेगुलेशन जो भी होता है कंस्ट्रक्शन का अलग होता है, फैक्ट्री एक्ट का अलग होता है, ठीक है। आपको safety से रिलेटेड ऑडिट करनी पड़ती है कंपनी के अंदर, आप safety सुपरवाइजर आपको नहीं करना पड़ता है, आपके टॉप मैनेजमेंट करेंगे, आप मैनेजर हो तो आपको मैनेज करना पड़ता है। मैन्युफैक्चरिंग कोई भी प्लांट चल रहा है वहाँ पे आपको फोकस करना है कि safety से रिलेटेड जो भी रिस्क है हजारों से कम किया जाए, ठीक है। ये तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जब आपकी जॉब लगती है तब, राइट। और हो सकता है कि आप लोगों ने काफ़ी डिप्लोमा किया होगा, safety का डिप्लोमा, और जॉब नहीं लग रही होगी, ठीक है, बात करेंगे उसके ऊपर भी। अब यहाँ पे सर्टिफिकेशन की बात करते हैं कि जैसे आपने किसी भी गवर्नमेंट अथॉरिटी से, आप किसी भी इंडस्ट्रियल हाइजीन से आपने किया हुआ, ठीक है, safety का डिप्लोमा लिया हो, जैसे हम बात करें सर्टिफाइड safety प्रोफेशनल, तो आपके पास सर्टिफिकेशन होना चाहिए। सर्टिफिकेशन इज़ मस्ट, चाहे आप कहीं पे भी जाओ सर्टिफिकेशन चाहिए ही चाहिए। अगर सर्टिफिकेशन नहीं है तो दिक्कत होगी। उसके बाद अगर आपने ऑक्यूपेशनल हेल्थ एंड safety, ठीक है, ohsas की बात करें, इस पे अगर आप टेक्नीशियन हो या सर्टिफिकेशन आपने किया हुआ है और आपके पास कोई भी स्किल है, कम्युनिकेशन स्किल चाहिए, ऐसा भी लोग बोलते हैं कि सर मेरे पास अंग्रेजी नहीं आती, ठीक है, आप किसी गांव में या जहाँ पे हिंदी बोली जाती है वहाँ पे तो काम कर लोगे, जहाँ पे चाइना बोला जाएगा, जहाँ पे डिफरेंट स्टेट में जाते हैं वहाँ पे तेलुगु बोला जाता है, ठीक है, लेकिन आपके लेबर मैन पावर होती है, हिंदी बोलती है, तो ऐसा नहीं है आपको यहाँ पे हेल्पफुल मिलेगा। लेकिन आप आ सकते हो, आप किसी भी स्ट्रीम से हो, ठीक है, आप बीटेक हो, आईटी हो, मैकेनिकल हो, safety में आना आ जाओ, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मुझे आईटी में आना है, safety में नहीं, मुझे आईटी में आना है, तो उसके लिए भी आपके पास अपॉर्चुनिटी है, ऐसा नहीं है। तो आपको चूज़ करना है अपने अकॉर्डिंगली, आपके स्किल के हिसाब से कि मुझे safety में आना है तो safety में आने के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। एक डिप्लोमा कर लीजिए, कंस्ट्रक्शन में जाइए और काम करिए, फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। आपके पास मल्टीपल्स ऑप्शन है, तो आप ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। आप Fire Safety में भी जा सकते हो, आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेसिक है और ये जो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा, वीडियो को पूरा देखना और दोस्तों तक जरूर शेयर करना, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात मैंने की थी, हाउ अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो as a safety supervisor, safety officer, these are very very important fact, ठीक है। बोलोगे जॉब नहीं लगती, जॉब लगेगी, लेकिन आपको दस जगह बीस जगह अप्लाई करना पड़ेगा, अपॉर्चुनिटी देखनी पड़ेगी। स्टार्टिंग में हो सकता है आपको आठ हज़ार भी मिलता है तो आठ हज़ार से स्टार्ट करो, क्योंकि मैंने भी अपना करियर दस हज़ार से स्टार्ट किया था, आज मैं एक लाख भी मिल रहा है मुझे, तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। स्टार्ट हम शुरुआत से ही करते हैं, फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है।
तो ये था हमारे करियर रोड मैप, ठीक है। वीडियो अच्छी लगती है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट सीरीज के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।